अगर मैं आपसे कहूं कि मैं एक वेडिंग का पांच से पच्चीस लाख चार्ज करता हूं, मेरे पास एक पैंतीस लाख की बाइक है, मैं एट फिगर्स में कमाता हूं, सारी एक्सपेंसिव गियर है, टॉप ऑफ the line, और साल में सिर्फ दस ही वेडिंग्स करता हूं, तो क्या आप मेरी सारी बातों पे यकीन मानोगे? अब इसमें से कितना झूठ है और कितना सच?
क्या पता?
सेम वेज ऑनलाइन बाकी फोटोग्राफर से इन्फ्लुएंस होके अपने आप को उनसे कंपेयर मत करो। देखो, कुछ फोटोग्राफर्स की किस्मत तो बहुत ही लकी होती है या बहुत ही पढ़े लिखे होते हैं, बहुत ही एक्सपेंसिव स्कूल्स में जाते हैं और वहां पे उनके सारे रिच एंड फेमस दोस्त बन जाते हैं और वो नेटवर्क उनका ग्रो होता रहता है और इसकी वजह से उन्हें सारी बिग फैट वेडिंग्स मिलती हैं। या फिर फोटोग्राफी करने से पहले वो ऑलरेडी किसी बड़ी कंपनी के साथ काम कर रहे थे जहां पे उन्होंने बहुत ही अच्छी नेटवर्किंग की और अपनी कंपनी को एक नए लेवल पे लेके चले गए। या फिर बहुत सारी ऐसी एजेंसीज को पकड़ के उन्हें अच्छा खासा कमीशन देके बड़े बड़ी सेलिब्रिटी वेडिंग्स या बहुत सारे इंटरनेशनल शूट्स भी ले लेते हैं। बट आपको इन सब चीजों के बारे में कोई नहीं बताता है। सो प्लीज अपने आप को इन सब बड़े लोगों से कंपेयर करना बंद कीजिए। अगर आपको मौका मिलता है तो आप भी वहां पे अच्छी पिक्चर्स खींचते, बट क्योंकि उस सेलिब्रिटी फोटोग्राफर का लक अच्छा था और उसने अच्छे से नेटवर्किंग की, इसलिए आज उसे वो वेडिंग मिल गई। तो प्लीज डिसअपॉइंट मत होइए, वो उसकी किस्मत थी कि he was at the right place at the right time. आप मेहनत करते रहिए एंड एक दिन you will also be lucky. Blame game करना और किस्मत पर रोना छोड़ दीजिए। आपका क्या मानना है इस बारे में नीचे कमेंट में जरूर लिख के बताइएगा और उन सब फोटोग्राफर्स को टैग कीजिए जो अपने आप को बाकी लोगों से कंपेयर करते हैं।